नवस्कार दोस्तो जेहिंद वंदे मात्रम आप्षवी का श्वागत अभिनन्दन है टीचरस फेमिली टीटी फेमिली सिचकों के परिवार जैसवाल कोचिंग सेंटर पर पावर्ड बाई सिच्छा ही प्रकास है दोस्तो आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं एमपिटेट वर्ग हिंदी प्रेक्टिस सेट की बात करेंगे जिसमें आपके समस्लेवस का पूरा निचोर रहने वाला है और इसमें जो नए एकजाम पटन के कौर्डिंग चैन पर इच्छा होना है उसके कौर्डिंग यहाँ पे सलट किये गए है और यहाँ पे हम पहले प् सेवन पीयम में हमारी यहाँ पे डेली लाइब क्लास अब होगी आपकी हिंदी की तो सेवन पीयम में आपको डेली इवनिंग में आना है बाकि रिकार्डेट क्लासेज आपको मिल जाएगी फ्री ऑपकॉस यूटूब पर तो चलिए क्या सबी लोग आप लोगते आ हैं वर अब ज़िएगा मेरे पेरे पेरे भाईयों के पेरी पेरी बहने ग्रहनी जिनका सपना है टीटिक जाम को फते करना जैस्वाल सराप सभी कविनंदन श्वागत करते हैं मेरी जीविन जो यात्रा है यह किसकी आत्मकता है तो राहूर संक्रत्यायन की सी आप सन्यापे सईकल दूसरा प्रशन है देहाती दुनिया के रशनाकार है पदुमलाल पुन्नालाल वक्सी हजारी प्रशाद दिवेदी सिवपूजन सहाय बलभद दिच्चित पढ़िस की बात करेंगे तो देहाती दुनिया के रशनाकार कौन है तो सभी लोग जानते हैं सिवपूजन सहाय भ सम्हासा के जादु बर के नामसे फुर्ख्यारत elder then well that huh2 ये अर्व्याव की रचना विदाए छुर्ख दोस्तों है यह रामब्रच निपूरी द्वारा लिखी टि पुस्टक है जो कि संस्मन आत्मक रेखाचित्र हैं जो कि आपसन में नहीं दिया गया है इसलिए इन में से कोई नहीं होगा और और भी इनकी रशनाएं हैं राम रच बेनिपूर की जैसे लाल तारा माटी की मूरत मील के पत्थर ठीक है इनकी अन रशनाएं तो गिहों और गुलाब की बिधा आपकी कौन से हो जाएगी राम रच बेनिपूर द्वारा संस्मर रातमक रेखा चित की बात करेगी अगला प्रशने आवारा मसीहा किसकी जीवनी पर आधारी तेक उपन्यास है प्रेमचन, बंकिमचन चटरजी, रविन ना ठाकोर या सतरंज सरचन्द की बात करेंगी अवारा मसीहा किसकी जीवनी पर आधारी तेक उपन्यास है सभी लोग जानते हैं किसकी बात करेंगे सरचन्द की बात करेंगे सरचन्द की जीवनी को विश्ण प्रभाकर ने लिखा है प्रेमचन आधारी जीवनी कलम का सिपाही किस ने लिखा है तो अम्रत राय ने लिखा है अंगला परसे देख लेते हैं सीलाल सुकल की रचना कौन सी है? आसार का एक दिन, कटरा बियारजू, राग दरबारी या आदमी का जहर सीलाल सुकल की रचना कौन सी है? राग दरबारी विश्राम पूर का सं तथा आदमी का जहर सीलाल सुकल की प्रमुकतियां है सी आपसन या पे सही हो जाएगा धर्म यूग पत्रिका के यह सस्वी संपादक कौन थे? रगबीर सहाय, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, राजेंद यादो या धर्म बीर भारती सभी कमेंट केज़ेगा धर्म यूग पत्रिका के यह सस्वी संपादक की बात कर रहें सभी जानते धर्म बीर भारती लेकिन दोस्तो इनके प्रकासित कब ग्रंथों का थंडा लोहा, कनुप्रिया, सूरज का सात्म घोडा, अंधा यूग, देशांतर है इसके साथ प्रमुक पत्रों में धर्म यूग सपताहिक, निकर्स, अलोचना आदी है और राजेंद यादों ने हंस पत्र का संपादन किया था अगर प्रशना आ गया कि हंस पत्र का किसने संपादन किया तो राजेंद यादों ने किया था और धर्म यूग पत्तिका की बात करेंगे तो धर्म बीर भारती ठीक है कोई भी डाउट हो बेफिकर आप लोग कमेंट कर सकते हैं सभी मित्रों को जय हिंद वंदे मात्रम इंकलाब जिंदाबाद कमेंट यहां पे बरकरार होना चाहिए प्रतेक सिच्चक का कमेंट यहां पे आना चाहिए प्रतेक टीचर का कमेंट यहाँ पे आना चाहिए दोस्तों कुवानो नदी कविता संग्रह के कभी यहाँ पे पूँचा जा रहा है जियां कुवानो नदी कविता संग्रह के कभी कौन से हो जाएंगे तिलोचन, भारत भूशन अग्रवाल, अग्गें या सर्वेशत दयाल सक्सेन की बात करेंगे कुवानो नदी कविता संग्रह के कभी पूँचा जा रहा है और वह सर्वेशत दयाल सक्सेन इनकी अन्य रचनाए हैं काट की घटिया बांस का पुल गर्म हवाएं, जंगल का दर्द इनकी अन्य रचनाए हैं सर्वेशत दयाल सक्सेना जी की गली आंगे मुर्ती है इसके लेखा कौन है सभी बताईए गली आंगे मुर्ती है इसके लेखा कैस्यू प्रसास सी यह क्या है आपका गली आंगे मुर्ती है ये एक आपका उपन्याश है और अंगलापस देख लेते हैं एक बूंद सहसा उचली की रशना विधा कौन सी है एक बूंद सहसा उचली ये रशना जो विधा कहला जाती है यात्रावर्त्त की बात करते हैं ये किसके द्वारा लिखित है तो अगें द्वारा ये लिखित है इनके अन्यात्रावत्त है अरे यायावर रहेगा याद बहता पानी निर्मल है इनके और भी यात्रावत्त है बहता पानी निर्मल अंगला प्रसंदेख लीजेगा और फीडबेक कर दीजेगा हिंदी में सिकार साहित के अप्रतिम लेखक कौन है जगमोहन सिंग, चंदधर सर्मा, गुलेरी, सीराम सर्मा या इनमेश कोई नहीं हिंदी में सिकार साहित के अप्रतिम लेखक पूछा जा रहा है और वह दोस्तों सभी लोग जानते हैं किसकी बात करेंगे चंदधर सर्मा गुलेरी या सीराम सर्मा या इनमें से कोई नहीं जगमोहन सिंग देखे चंदधर जो सर्मा गुलेरी जी है ये कहानी साहित के अप्रितिम लेखक और जगमोहन सिंग प्रसिद एक उपन्यास कार है जगमोहन सिंग क्या है प्रसिद उपन्यास कार है और इनका प्रमुख उपन्यास स्यामा शुपन है और हिंदी में सिकार साहित के अप्रितिम लेखक आपके सीराम सर्मा जी भारतेंद युग और हिंदी भासा की विकास परंपरा के लेखक कौन है राम विकास सर्मजी ये माक्सवादी समिच्छा के सिखर पुरूस है इनकी और भी प्रमुक अलोचनात्म क्रतियां है भारतेंद युहरिष्चिंद आस्था और संदर भासा और समाज निराला की साहिस साधना अंगला प्रशना ये देख लेते आत्म हत्या के विरुद्ध कभिता संकलन के कभी कौन है शर्विश्वर दयाल सक्षेना धर्मीर भारती रगवीर सहा या मुक्तिबोद आत्म हत्या के विरुद्ध कभिता संकलन के कभी पूँचा जा रहा है यानि रगवीर सहाय ये अग्येंजी द्वारा संपादित दूसरा सब्तक के प्रमुख कभी है इनकी प्रसिद रचना है सीड़ियों पर धूप में हसो हसो और जल्दी हसो तथा लोग भूल गए इनकी अन्रचना है रगवीर सहाय की बात करेंगे प्रतिवी राज की आँखें सीर्शक नाटक के रचैता कौन है प्रतिवी राज की आँखें हम बात करेंगे राम कुमार वर्मा जी की बीजय पर, रेस्मी टाई, दीपदान रजत रस्मी, इंदधनों सुरूप रंग, इनकी अर्न रचना हैं आपके राम कुमार वर्मा जी की साथी प्रतिवी राज की आँखें भी इनकी सीर्शक नाटक की है राम कुमार वर्मा जी चारुचंद लेक के उपन्यासकार कौन है जी हाँ बान भट की आत्म कथा अनामदास का पोथा अनरचना हैं इनके हैं निम्निकित में से तार सब्तक में कौन कभी सामिल नहीं था दीकि तार सब्तक का प्रकाशन अग्यें के संपाद कत्त के हुआ था समय और वह समय था उन्नीस सो तिरालिस में हुआ था इसमें प्रभाकर माचवे नेमिचन जैन भारत भूषन अक्रवाल ये तीनों तार सब्तक में कभी में सामिल थे लेकिन रामधारी सिंग्धिनकर जी आपके सामिल नहीं थे प्रभाकर माचवे नेमिचन जैन भारत भूषन अक्रवाल प्रथमतार सब्तक के कभी थे आधा गाउं के लेखक कौन है आधा गाउं के लेखक राही मासूम रजा यह आचली कुपन्यास है राही मसूम राजा की अन्भी रचनाए है एक है टोपी सुकला ओस की बूंद हिम्मत जौनपरी दिल एक साधा कागज दिल एक साधा कागज भी आपके राही मसूम रजा जी की रचना इंदुमती कहानी के लेखक कौन है हिंदी की प्रथम कहानी इंदुमती है जिसे 19 सुनों में सस्वती पदिका में प्रकासित हुआ था जिसके लेखक है किसोरी लाल गोस्वामी जी निशाद बासुरी की रचना विधी बताना है रेखा चित ललित बंध कहानी या संस्मरण की बात करते हैं निशाद बासुरी की रचना विधा पूछा जागा है तो यह हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा ललित निवंध प्रमुक ललेत निवंध कार कुबेर नात के प्रमुक निवंधों में निशाद बासुरी की रशना बिधा की बात करते हैं इनमें से कौन आचली कुपन्यासकार है? जी हाँ, आचली कुपन्यासकार पूछा जागा और जैनेन कुमार जी इनमें से आपके आचली कुपन्यास है और इनका प्रमुक उपन्यास कौन सा है जैनेन कुमार जी का आधा गाउं क्या है? आधा गाउं आई ये बात करते हैं अंगले प्रश्न की कनुप्रिया के लेखक के बात करते हैं धर्मबीर भारती ठंडा लोहा इनकी अर्न रचना है साथ गीत वर्ष अंधा युक धर्मीर भारती जी की रचना कौन सा सब्द गंगा का पर्यावाची नहीं देखे जानवी सुराशी देवपगा ये गंगा के पर्यावाची लेकिन सरिता, तरंगनी, अपगा, तटनी, सरी और सर्णवती ये सभी नदी के पर्यावाची तो सरिता नदी का है बाकि ये तीरों गंगा के है ध्याया लोग किस तत्य सम्मंदित आपका हो जाता है काव के विश्यष्ट तत्य के रूप में ध्वनी सब्यकास्तर प्रयोग जो है आनंद वर्धन के धन लोक में मिलता है किसके आनंद वर्धक के धन लोक पर कनक कनक से कनक कनक ते सौगुनी माधकता अधिकाय कांसल अंकार है काफी बार आपने पढ़ा होगा बच्चों को पढ़ा भी होगा जहां कोई सब्द एक सधिक बार प्रिक्त हो उसके यर्थ में अलग-अलग होते यहां यमक अलंकार होता अनला पसंद देखेगा टेड़े मेड़े रास्तक के लेखक कौन है? टेड़े मेड़े रास्तक के लेखक भगवती चरण वर्मक की बात करते पाल गोमरा का स्कूर्टर कहानी के लेखक कौन है? वे दोस्तों हैं उद्धै प्रकास पाल गोमरा के स्कूर्टर नामक कहानी के लेखक उद्धै प्रकास जी सी आपसन सही कर लेना नए इलाके में किसकी काबक्रती है तो नए इलाके में दोस्तो अरुन कमल की रचना हो जाएगी नए इलाका निमल्कित में से कौन सा माक्सवादी बिचारधारा का अलोचक नहीं देखें माक्सवादी विचारधारा का अलोचक नामवर सिंग, शुदान सिंग चवहान और राम विलास सर्मादी लेकिन बिजय देव नारायन सा है ये माक्सवादी विचारधारा का अलोचक नहीं डिकार्डियंट क्वेश्चन डी आप्सन सही हो जाएगो अंगला समिधान के अनुच्छे 359 में किस भी से कवर्णन किया गया है तो सभी जानते हिंदी भासक विकास से सम्मन्दित निर्देशों डी आप्सन सही हो जाएगो निमलिकित में से वर्तनी की रस्से सुद्ध सब्द का चैन करिए पूजिनी, परिपारशिक, उज्जल, जोजसना वर्तनी की रस्से सुद्ध बताना यहां पर वर्तनी की रस्से सुद्ध हमारा परिपारशिक, आप्सन सही हो जाएगो अंगला है स्वार्त का बिलोम कौन सा होता है तो स्वार्त का बिलोम परमार्त, स्वार्त मतलब स्वयम के लिए, परमार्त मतलब दोस्रों के लिए संस्कत के चार अध्याय किसकी रस्सना सभी कमेंटी, संस्कत के चार अध्याय किसकी रस्सना तो यह दिनकर जी की रस्सना हो जाती है जुलूस उपन्यास के लेखक कौन है जुलूस उपन्यास के लेखक फ़र्णिश्वर नात रेणू देखे दोस्तों मोहन राकेश अगर पूछा जाता इनके अनुपन्यास कार है अधेरे बंद कमरे में ना आने वाला कल और अंत्राल कमलेश्वर जी की जो उपन्यास है सुबह दोपार साम काली आंधी तीसरा आदमी समुद्र में खोजा हुआ जल लेकिन जलूज को पन्यास फण्यासर रिनेरू की बात करें दुलाई वाली किस किस विधा की रचना है दुलाई वाली तीस कहानी की लेका बंग महिला राजेन बाला घोश ये कहानी है दुलाई वाली और इसकी लेका बंग महिला राजेन बाला घोश जी हैं इस कहानी का प्रकासन आपके 1907 में सरस्वती पत्तिका में होगा था कमल लैन में कौन सा समास है कमल लैन अर्थात बहुबरी समास देखा जाए तो कर्मधारे समास का उधारन है लेकिन कर्मधारे विकल्प में नहीं दिया गया है इसलिए आपका बहुबरी होगा अगर कर्मधारे होता तो कर्मधारे कलती है लेकिन आफसन नहीं इसलिए बहुपरी समांच आइटम्स अ ओक नन्युन ना मन तेल होगा ना रादा न चये गी इसका इर्थ क्या होता है यहाँ नव्मन ना पहो गया ना मन तेल होगा न ना राधा न चये पहले मन में नापा जाता था इतने मन ठीक है एक तौल है एक प्रकार का तो इसका आर्थ होता है अशंभावकार इसका रत क्या हो जाएगा अशंभावकार बकरी नाटक के रचाईता कौन है मोहन राकेश उपेंदनात अश्क हभीब तन्वीर या सर्वेश्वर दयाल सक्सेना बकरी नाटक के रचाईता सर्वेश्वर दयाल सक्सेना प्रसिद्ध नाटक बकरी इबं कल भात आएगा बकरी साथ एक और इनकी प्रसिद्ध नाटक है कल भात आएगा और मोहन राकेश जी की प्रसिद्ध जो है वह आसाड का एक दिन क्या हो जाएगा असाड का एक दिन ठेक है आईए अंगले प्रिश्ण की बात करते हैं अंगले प्रिश्ण की बात करेंगे और सभी लोग आँपे कमेंड कीजेगा प्रतेक भाई बेंड ग्रणी निमलिकित में से कौन सा उपन्यास नागारजुन का नहीं सभी बताईए देखी दोस्तों बलच नमा रतिनात की चाची वरुन के बेटे ये तीनों जो है आपके नागारजुन की लेकिन परती परिकथा परती परिकथा मैला आचर जुलूस चौराहे ये फर्निश्टर रिनिन के उपन्यास हो जाएं थीक है अंगलै भूल गलती कभी ताके कवी कौन है भूल गलती नागारजुन त्रिलोचन के दार नाथकरवाल या मुक्ति बोद भूल गलती कभी ताके कभी पूचहे जा रहे हैं वह होता मुक्ति बोद मुजと思います डी आप्सन सही हो जाएगा अंगला निम्लिखित में से लोकोक्ति को चुनना है अंधे की लकडी नौ धो ग्याराय होना गले पढ़ना अज जल गगरी छलकत जाए तो आपने कौनसी लोकोक्ति सुनी है अज जल गगरी छलकत जाए मुहावरे में अंत में अन्यवार रूप से ना जरूर जुड़ा होता है लोकोक्ति में ना नहीं जुड़ा होता है अगर मुहावरा दिया गया है तो ना जरूर जुड़ा होता है बलकि लोकोक्ति में ऐसा नहीं होता है ये बड़ी पहचान है जैसे न दो ग्याराय होना गल हान इलाब में कौन सा समास होता है दोनों पच्छ प्रधान है दोनों पच्छ बलवान है तो हान और लाल में दुन्द समास होगा जो की आपसन नहीं दिया गए इसलिए इन में से कोई नहीं दुन्द का साब्दी कर्थोता युगम या जोड़ा या बिलोग दो पद हैं दोनों पदों की प्रधानता है बुद्ध का काटा कहानी की लेखक कौन है बेचन सर्मा उग्र जी चंदधर सर्मा गुलेरी जी प्रेमचन जी बुद्ध का काटा कहानी की लेखक बताना है चंदधर सर्मा गुलेरी इनकी अनरचनाएं भी हैं उसने कहा था शुक में जीवन उसने कहा था हिंदी की सवसेश कहानी है जो सवस्वती पत्तिका में 1915 इस्वी में प्रकासित होई थी ब्रजभासा है कौन से है पूर्वी हिंदी, पश्मी, बिहारी या पाड़ी हिंदी किस हिंदी को ब्रजभासा कहा जाता है यह ब्रजभासा कौन से दिशा की हिंदी कहलाती है तुँ है दोस्तों पश्मी हिंदी पश्मी हिंदी की प्रमगोलियां खड़ी बोली है ब्रजभासा है, हरियाणी, कन्नोजी है और पूर्वी में क्या बोली जाती है अवधी, बगेली, छतीस गड़ी बिहारी में क्या बोली जाती है मैथली, मगही, भोजपुरी और पहाडी बोली, गढ़वाली, नेपाली बोलियां आदियाती अनन्द का सही संदि विच्चेत क्या होगा, अनन्थ अनन्थ मतलब अनधन अन्थ ये बेंजन संदि का उधारण है और बेंजन के सास्वरथ बेंजन के मेल से जरू पांतन होता हुसे बेंजन संदि कहते है बी आप्सन सही हो जाए निम्रिकित उपन्यासों में से प्रेम चंद का अंति मुपन्यास बताई शेवा सदन, प्रेमास्रम, निर्मला या गोदान प्रेम चंद की अंति मुपन्यास बताई और वह गोदान प्रेम चंद का प्रथम प्रोड़ी हिंदि उपन्यास कौन सा है प्रथम है आपका सेवा सदन जो की 1918 में आया था और अंतिम उपन्यास है गोदान ठीक है तो दोनों चीज़ें आपको समझ लेना निम्रिकित में इसे सुद्ध वाग को चैन करना है राम रोटी खाया है राम ने रोटी खाया है राम ने रोटी खाई है राम रोटी खा लिया है सुद्ध वाग बताना सभी बताईए तो राम ने रोटी खाई है सी आपसन इदर आईटेंस है अंगला प्रश्ण है नेता जी कहिन के लेखक हैं रवीन्द कलिया जी रवीन्द नात्यागी जी सिलाल सुक्ल जी मनोहर स्याम जोसी की बात करें नेता जी कहिन के लेखक यहां पर कौन सा हो जा रहा है तो मनोहर स्याम जोसी की बात करें जी है नेता जी कहिन के लेखक मनोहर स्याम जोसी की बात करें अंगला निम्रकित में से कौन सा छंद दोहा का विपरीद छंद है रोला चौपाई छपपय या इन में से कोई काउं सा चंद दोहा का विप्रीच चंद हो जाता है देखेvad। दोहा का विप्रीच चंद क्या होता है। वो होता है सोरठा दोहे की विशम चरण में य्यनि पहले और तीसरे में 13-13 और सम यानि दूसरे और चते में गेरा-गेरा मात्राएं होती है में इसनि प्रेकार सोख्ठा में 20 सम में गेरा यह जोर निकित में प्रेक। देखे दोस्तों, दिनकर को उर्वसी के लिए 1972 इसी में मिलाद, नरेश महता जी को हिंदी साहित में योगदान ये तु ज्ञान पीट पृस्पकार दिया गया, लेकिन नागारजुन जी को ज्ञान पीट पृस्पकार नहीं मिला है, एक आर्डिन्टी कोश्चन से आपसंस ही हो जाएगा, बाल्टी कैसा सब्द है? तो बाल्टी एक आपका पूर्टगाल या पूर्टगाली भासा का सब्द हो जाएगा, अर्थात बिदेश सज हो जाएगा, सूची दी गई है, दो सूचियां दी गई है, पहले में पुस्तक और लेखक दिया गया है, पुस्तक सेखार एक जीवनी जिसकी असोक के फूल, क्या भूलूं, क्या याद करूं, हजारी प्रसाद दिवेदी, हर्वन सराय बच्चन और अग्गेंजी, नीचे आप संतिये, सेखार एक जीवनी जो है, अग्गेंजी की है, असोक के फूल, हजारी प्रसाद दिवेदी जी, क्या भूलूं, क्या याद करूं, हर्वन सराय बच्चन और अग्गेंजी, तीसरा, पहला और दूशरा, यानि की, तीसरा, पहला, और दूशरा, आई होप ये प्रेक्टिस सेट में हमने 50 प्रसन अटेंड किया, आई होप सभी प्यार में तच्छे तरीके समझ लिये होंगे, डेली हमारी 7 प्यम में लाइब क्लास होगी, प्रेक्टिस से डेली कोश्चन लेकर आएंगे, और भी कोश्चन बढ़ाने की कोसिस करेंगे, ताकि प्रपेशन और बेहतर तरीके से हो सके, और जो एकजाम में प्रिवेस एर में पूछें गए हैं, उस लेवल के कोडिंग उससे और लेवल हाई लेवल करने की कोशिस कर रहे हैं, जिससे आपकी त्यारी A to Z हो सके, सेलेक्सन 101% मिल सके, मैं आपके साथ जैस्वाल सर मिलता हूँ, आपके अंगली प्रेक्टिसेट पर सभी मित्रों को जय हिंद बंदे मात्रम धन्मा शवीदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूद